नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में हम चर्चा करेंगे bangladesh Liberation War 1971 के बारे में। तो आपको पता ही होगा कि आज बांग्लादेश की आज़ादी को 50 साल पूरे हो चुके हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच में 1971 में एक वॉर हुआ था, तो उस युद्ध की पूरी पृष्ठभूमि, बैकग्राउंड हम जानेंगे और डिटेल में एनालिसिस करेंगे कि आखिर बांग्लादेश के एक अलग देश बनने के पीछे की पूरी कहानी क्या है, क्यों पाकिस्तान से बांग्लादेश अलग हुआ, उसका पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड मैं आपको इस lecture में बताने वाला हूं। बांग्लादेश की आज़ादी के दो इंपॉर्टेंट कारण हैं। पहला, शेख मुजीबुर रहमान और उनकी अवामी लीग के द्वारा चलाया गया सालों लंबा आंदोलन, फिर मुक्ति बाहिनी के द्वारा चलाई गई इंसर्जेंसी, और दूसरा बड़ा रीजन है कि भारत का हस्तक्षेप। तो भारत की आर्मी ने पाकिस्तान की आर्मी को यहाँ पर बहुत ही बुरी तरह से हराया था 71 के वॉर में, और उसके बाद ये ऐतिहासिक तस्वीर है जहाँ पर पाकिस्तान के जनरल ए ए के नियाजी भारत के जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा के सामने सरेंडर कर रहे हैं। तो इन दोनों ही रीजंस को हम एनालाइज करेंगे। आज 50वें साल के उपलक्ष्य में भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद बांग्लादेश के दौरे पर हैं। इन्हें इन्वाइट किया गया है एज अ स्पेशल गेस्ट। तो ये बताता है कि आज भी भारत और बांग्लादेश के रिश्ते कितने प्रगाढ़ हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर, अ, शेख हसीना जी ये उनका स्वागत कर रही हैं। इनफैक्ट भारत के राष्ट्रपति को बांग्लादेश इनवाइट किया गया है एक स्पेशल सेरेमनी में। तो यहाँ पर 50 साल जो मनाए जा रहे हैं लिबरेशन के या vijay diwas के, जैसा कि भारत में इसे कहा जाता है, तो इसका 3 दिन का जो पूरा फंक्शन है उसमें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद शिरकत कर रहे हैं। और हमारी सेनाओं की तरफ से भी एक स्पेशल कॉन्टिंजेंट यहाँ पर गया है, ट्राई सर्विस 122 मेंबर कॉन्टिंजेंट, जो ढाका में आज सुबह होने वाली परेड में हिस्सा ले रहा होगा। एज ऑफ राइट now जब मैं ये lecture रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब ये परेड चल रही होगी। तो ऐसा ही कुछ हुआ था 2021 की हमारी रिपब्लिक डे परेड में। तब बांग्लादेश की सर्विसेज से यहाँ पर एक स्पेशल कॉन्टिंजेंट आया था और भारतीय कॉन्टिंजेंट्स के साथ उसने मार्च किया था। 2021 में पूरे साल ही कोई ना कोई आयोजन किया गया है इस युद्ध को या बांग्लादेश के लिबरेशन को मार्क करने के लिए, तो इसे विजय पर्व के रूप में दोनों देश सेलिब्रेट कर रहे हैं। इनफैक्ट आज भी भारत में 30 पुराने मुक्ति योद्धास को बुलाया गया है, गुरिल्ला फाइटर्स, जिन्होंने मुक्ति बाहिनी में हिस्सा लिया था। तो 16 दिसंबर vijay diwas है। ये भारत की पाकिस्तान के ऊपर सबसे बड़ी मिलिट्री विक्ट्री थी। इनफैक्ट वर्ल्ड वॉर 2 के बाद में ये किसी भी देश के द्वारा सबसे बड़ी हार थी in the number of soldiers that were taken और captured as prisoners of war. तो ये युद्ध भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के इतिहास के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसीलिए इसको आज हम यहाँ पर डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं। 16 दिसंबर 1971 को जब पाकिस्तान की आर्मी ने भारत और मुक्ति बाहिनी के सामने सरेंडर किया, उस समय पाकिस्तान के 93,000 सैनिकों को प्रिजनर ऑफ वॉर बनाया गया था। अब इस पूरे टॉपिक को मैं डिटेल में आपको पढ़ाऊं उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताना चाहता हूं। lecture का पीडीएफ आपको मेरे Telegram channel doctor Mahipal Rathore sir पे मिल जाएगा, Pathfinder पर भी मिल जाएगा। इन टेलीग्राम चैनल्स को आप जरूर ज्वाइन कीजिए और आप अगर मुझे Unacademy ऐप पर इस आईडी पर फॉलो करेंगे तो आपको मेरी स्पेशल क्लासेस की अपडेट्स प्राप्त हो जाएंगी।
अगर आप UPSC exam की तैयारी करना चाहते हैं, भारत के टॉप एजुकेटर्स से लाइव पढ़ना चाहते हैं, तो आप Unacademy के प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में से कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं। इन सब्सक्रिप्शंस का फ़ायदा ये है कि एक शेड्यूल्ड तरीके से एक टाइम टेबल बनाकर आपको पूरा कोर्स करवाया जाता है। टेस्ट सीरीज आपको फ्री में इसमें अवेलेबल हो जाएगी एंड प्रॉपर गाइडेंस आपको यहाँ मिल जाएगी। ऑप्शनल के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, ऑप्शनल प्लस जीएस का कोर्स भी अवेलेबल है और साल के अंत में सब्सक्रिप्शन प्राइसेस को एक बार हाइक किया जाता है, बढ़ाया जाता है। तो सोलह दिसंबर को जो प्राइस हाइक आ रहा है उससे पहले ही, यानी कि आज के दिन में अगर आप इस कोर्स को लेते हैं तो इस हाइक से आप बच जाएंगे। तो ये प्राइस हाइक से पहले बहुत ही अच्छा मौका है आपके पास कोर्स अवेल करने का। आइए अब हम 1971 के वॉर के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बैकग्राउंड जान लेते हैं। तो कई बार हम केवल युद्ध के बारे में बात करते हैं, लेकिन ये युद्ध हुआ क्यों, उसके पहले 20 साल क्या चल रहा था east pakistan में, उसकी कहानी कई लोग भूल जाते हैं। तो इसकी पूरी कहानी को मैं आपको शुरुआत से समझाऊंगा। तो देखिए, इसकी शुरुआत होती है कहीं ना कहीं 1905 से। 1905 में अंग्रेजों ने, and to be specific viceroy Curzon ने बंगाल का विभाजन कर दिया ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल में। और ये मैंने अपने हिस्ट्री के lecture सीरीज में lecture नंबर 31 में डिटेल में कवर किया है। तो बंगाल जो एक बहुत बड़ा प्रांत हुआ करता था अंग्रेजों के लिए, उसका विभाजन किया गया कहने को एडमिनिस्ट्रेटिव कारणों से, लेकिन असलियत ये थी कि ये वाला बंगाल हिंदू आबादी वाला था और ये वाला मुस्लिम मेजॉरिटी का था। तो इसीलिए दोनों के बीच में विभाजन हो और हिंदू मुस्लिम खाई बढ़ जाए, इसीलिए कर्जन ने बंगाल को दो हिस्सों में विभाजित कर दिया। तो ये वाला जो पूरा रीजन है जो आज के समय बांग्लादेश है, ये मुस्लिम मेजॉरिटी था। तो 1947 के समय जब पार्टीशन होता है भारत और पाकिस्तान के बीच में, उस समय ये वाला जो एरिया है जो ईस्ट बंगाल हुआ करता था, ये पाकिस्तान के हिस्से में चला गया। तो इसे कहते थे वेस्ट पाकिस्तान, इसे कहते थे east pakistan. तो ये दोनों ही पाकिस्तान थे और यहाँ पर भारत। तो आप देख रहे हैं कि भारत के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती हो गई कि उसके दो तरफ अब एक ऐसा पड़ोसी है जिसके साथ उसके रिश्ते इतने अच्छे शायद नहीं रहने वाले थे, ऐसा 1947 में ही हमें समझ में आ गया था। और पाकिस्तान के सामने मुसीबत ये थी कि उसके ज़मीन के जो दो हिस्से हैं वो 1600 किलोमीटर दूर हैं और 1600 किलोमीटर कनेक्ट कैसे करोगे, हर कोई तो हवाई जहाज़ में जा नहीं सकता। इनफैक्ट 1947 में तो सिविल एविएशन ने टेक ऑफ भी नहीं किया था, बस शुरुआत ही थी 1950 के दशक में आम आदमी हवाई जहाज़ में बैठना पश्चिमी देशों में शुरू हुआ था। तो पाकिस्तान ने इनफैक्ट एक डिमांड भी करी थी कि हमें एक कॉरिडोर दे दो, यहाँ से यहाँ तक हम हाईवे बना लेंगे या ट्रेन लाइन डाल देंगे। तो भारत ने साफ मना कर दिया कि इस तरह का वाहियात प्लान हम आपको ओके नहीं कर सकते। खैर, पाकिस्तान के दो हिस्सों के बीच में भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस था। वेस्ट पाकिस्तान पंजाबी डोमिनेटेड था, यहाँ पर पाकिस्तान का पंजाब प्रांत है, यहाँ के लोग पंजाबी भाषा बोलते थे या उर्दू बोलते थे और इनका जो कल्चर है थोड़ा सा अलग है, एथनिसिटी अलग है, लैंग्वेज अलग है। और यहाँ पर east pakistan में जो रहने वाले लोग थे वो बोलते थे बांग्ला भाषा, या जिसे हम बंगाली कहते हैं, the correct name is Bangla. तो बांग्ला भाषा बोलने वाले लोग यहाँ ज़्यादा रहते हैं, ज़्यादा क्या इनफैक्ट पूरा ही देश बांग्ला भाषा बोलता था मेजॉरिटी। और एक और इशू था, यहाँ पर हिंदूज का परसेंटेज इस east pakistan में थोड़ा ज़्यादा था कंपेयर टू वेस्ट पाकिस्तान। तो इन दोनों पाकिस्तान के हिस्सों के बीच में एक ही कॉमन चीज़ थी, वो था धर्म।
तो रिलीजन दोनों में सेम था, मुस्लिम मेजॉरिटी थे, लेकिन केवल एक जोड़ने वाली कड़ी कब तक देश को बांध कर रख सकती है। तो देखिए यहाँ पर डिविजन्स पहले भी थे, ये आज के समय में आप देख सकते हैं वेस्ट बंगाल जो इंडिया का स्टेट है और ये बांग्लादेश कंट्री है। तो इन दोनों का आप देखिए ये भी रफली वैसा ही डिवीजन है जैसा 1905 में किया गया था। तो 1948 में पाकिस्तान देश बनते ही मोहम्मद अली जिन्ना, जो पाकिस्तान के फाउंडर के रूप में देखे जाते हैं, इन्होंने ये कहा कि ईस्ट बंगाल के जो लोग हैं इन्हें भी उर्दू को स्टेट लैंग्वेज के रूप में अडॉप्ट करना होगा। बांग्ला भाषा को हम राज्य के अंदर अडॉप्ट नहीं कर सकते, ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में उसे रिकग्निशन नहीं दे सकते। इससे ईस्ट बंगाल में तुरंत प्रोटेस्ट शुरू हो जाते हैं कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, भाई हम एक ही साथ जुड़े हैं तो हमारी भी भाषा है, उसे भी आप रिकग्नाइज कीजिए, हमारी भी आबादी कोई छोटी मोटी नहीं है, ऑलमोस्ट इक्वल आबादी थी वेस्ट पाकिस्तान और east pakistan की। तो उस समय एक नेता हुआ करते थे मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान आगे चलकर इन्हें कहा गया। तो शेख मुजीबुर रहमान जो हैं, इन्होंने ये कहा कि देखिए बंगाली लोग जो हैं बांग-, बांग्ला भाषा का इस्तेमाल करना चाहते हैं अपनी पढ़ाई के लिए, अपने कल्चर को बचाए रखने के लिए, और हमें इसे ऑफिशियल लैंग्वेज बनाना होगा। तो इसीलिए भूख हड़ताल शुरू होती है, पुलिस के साथ क्लैशेस होते हैं कई सारे प्रोटेस्ट में, और मुजीबुर रहमान जो खुद मुस्लिम लीग के एक इंपॉर्टेंट नेता थे, इन्हें अरेस्ट कर लिया गया। तो 1949 में जब ये वाला भाषा का मुद्दा चल रहा था, उसी समय मुजीबुर रहमान ने मुस्लिम लीग छोड़ दी। मुस्लिम लीग वो पार्टी है जो मोहम्मद अली जिन्ना की पार्टी थी, पाकिस्तान की सबसे डोमिनेंट पार्टी। इसे छोड़कर इन्होंने एक छोटी सी पार्टी अवामी लीग को ज्वाइन कर लिया। अवामी लीग का मेन लक्ष्य यही था कि बंगाल, बांग्लादेश के लोगों को या east pakistan के लोगों को उनका हक दिलवाया जाए, भाषा के आधार पर उनकी जो स्वायत्तता है उसे मिटने ना दिया जाए। तो ये बंगाली नेशनलिस्ट पार्टी के रूप में उभर कर आती है अवामी लीग 1950s और 60s में। अवामी लीग उस समय एक बहुत ही छोटी सी पार्टी थी, लेकिन इसका मेन लक्ष्य यही था कि देश में जो बांग्ला भाषा है उसको बचाया जाए और उर्दू भाषा का इम्पोजिशन ना हो, वेस्ट पाकिस्तान यहाँ के कल्चर को, यहाँ की भाषा को समाप्त ना कर दे। तो इसने उर्दू के इम्पोजिशन के खिलाफ एक आंदोलन शुरू किया और 1950 और 60 के दशक में ये आंदोलन भाषा से बढ़ता हुआ स्वायत्तता की तरफ चला गया कि हमें ऑटोनॉमी चाहिए, ना केवल लैंग्वेज के मामले में बल्कि गवर्नेंस के मामले में भी ऑटोनॉमी चाहिए। और इस फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में ही मुजीबुर रहमान धीरे-धीरे ईस्ट बंगाल, east pakistan के सबसे बड़े नेता के रूप में उभर कर आते हैं और धीरे-धीरे ये ऑटोनॉमी मांगना शुरू कर देते हैं। अब उसी समय 1950 के आसपास पाकिस्तान के जो पहले प्रधानमंत्री थे लियाकत अली खान, इन्हें पाकिस्तान में संविधान बनाने की जल्दी थी। बाय द वे पाकिस्तान को संविधान बनाने में बहुत टाइम लग गया था, 8 साल लग गए थे। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन 50 में तैयार हो गया था, लागू हो गया था, और पाकिस्तान का 56 में जाकर लागू हुआ था, तैयार हुआ था। तो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन लगातार डिले हो रहा था। मेन रीजन उसका यही था कि प्रांतों को कितनी शक्तियां दी जाए। तो कई प्रांत चाहते थे कि हमें बहुत शक्ति दे दो, लेकिन केंद्र नहीं चाहता था कि शक्तियां दी जाए, खास करके east pakistan वाले एरिया को ज़्यादा पावर अगर दे दिया तो हो सकता है कि वो अलग हो जाए। ये खतरा शुरुआत से बना हुआ था। अब ईस्ट बंगाल की जो पॉपुलेशन है वो ओवरऑल पाकिस्तान की आबादी की 55% थी, यानी कि मेजॉरिटी पॉपुलेशन कहाँ रह रही है आपके देश की, ऐसे हिस्से में जहां पर ना तो कैपिटल है ना जिसकी भाषा को आप रिकॉग्नाइज करना चाह रहे हैं। इसके बावजूद जो पंजाबी एलिट्स थे जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को डोमिनेट करते थे, वो ये कहते थे कि ज़्यादातर पावर वेस्ट पाकिस्तान के पास होना चाहिए।
और वेस्ट पाकिस्तान ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो देखते थे कि जो पूरा पाकिस्तान मूवमेंट है वो मेनली वेस्ट पाकिस्तान की तरफ ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड था, तो ये जो आज का पाकिस्तान देश है वहाँ वाले प्रांत ज़्यादा कंपैरेटिवली इंपॉर्टेंट है east pakistan के कंपैरिजन में। तो ये जो पंजाबीज हैं इन्होंने कहा कि ईस्ट बंगाल के अंदर हिंदू भी ज़्यादा हैं, बहाना ये बनाया कि देखो हिंदू ज़्यादा हैं तो वहाँ पर आबादी हमेशा लॉयल नहीं रहेगी, तो देश में जो मुस्लिम आबादी का प्रतिशत है वो वेस्ट पाकिस्तान में ज़्यादा था, east pakistan में कम था। तो ऐसे में ईस्ट बंगाल को या east pakistan को अगर ज़्यादा प्रतिनिधित्व रिप्रेजेंटेशन दे दिया उसकी आबादी के अनुपात में, तो ये पूरे देश के लिए हानिकारक हो सकता है, ऐसा इन पंजाबी लीडर्स ने या वेस्ट पाकिस्तान के लीडर्स ने कहा। आप धर्म का प्रतिशत देख लीजिए तो पाकिस्तान का जो 1951 का सेंसस था तो उसमें आप देखेंगे कि ओवरऑल पाकिस्तान की आबादी में केवल 13% हिंदू थे, लेकिन east pakistan यानी कि आज के बांग्लादेश की आबादी में हिंदूज का प्रतिशत 22 के आसपास था। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट 1/4 आबादी नॉन मुस्लिम थी और यहाँ पर नॉन मुस्लिम आबादी जो है वो हार्डली 14-13% के आसपास ही आंकड़ा था। तो इस हिंदू मेजॉरिटी को बहाना बना, हिंदू माइनॉरिटी को बहाना बनाया गया कि ये आबादी लॉयल नहीं रहेगी and they will be more inclined towards India. अब 1952 में मुस्लिम लीग के खिलाफ ईस्ट बंगाल के अंदर काफ़ी बड़े स्तर पर विरोध होता है, कई जगह दंगे भी होते हैं और दंगों का एक ही रीज़न था कि उर्दू को नेशनल लैंग्वेज घोषित कर दिया गया था, कि पाकिस्तान कह रहा था उर्दू को नेशनल लैंग्वेज बनाएंगे, जबकि बंगाली भाषा या बांग्ला भाषा बोलने वाले लोग कह रहे थे कि हमारा भी तो देखो 55% आबादी तो हमारी है। तो ये जो लैंग्वेज राइट्स हैं इन्होंने बंगाल के लोगों को एकजुट कर दिया। बंगाली यानी कि east pakistan में रहने वाले चाहे हिंदू हों मुस्लिम्स हों सभी यूनाइट हो गए। तो मुस्लिम्स को भी ये लगा वहां पर कि केवल धर्म के आधार पर जुड़ाव नहीं हो सकता, आप हमारी कल्चर को रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, लैंग्वेज को रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, तो ऐसे में सभी रीजनल पार्टीज एकजुट होकर मुस्लिम लीग के खिलाफ आ जाती हैं। तो जिस पार्टी ने देश को बनाया था उसी पार्टी के खिलाफ 5 साल बाद लोग एकजुट होना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि वहां पर बांग्लादेश में फीलिंग आने लग गई थी कि पाकिस्तान के जो एलिट्स हैं वो east pakistan को तो एक कॉलोनी के रूप में चलाना चाहते हैं, they want to rule over us just like a colony. तो हम ब्रिटिश से आज़ाद इसीलिए थोड़े ना हुए कि वेस्ट पाकिस्तान की गुलामी कर लें। एंड बाय द वे ये जो 1952 में राइट्स थे उस समय पुलिस ने कई जगह गोलीबारी करी थी और उसमें कई लोगों की मृत्यु हुई थी, और इसी को कमेमोरेट करने के लिए यूनाइटेड नेशंस ने 21 फरवरी को इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे घोषित कर रखा है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस दिवस 21 फरवरी को मनाया जाता है in commemoration of the 1952 police firing on the language rallies. तो कई जगह बड़े स्तर पर फायरिंग हुई, बहुत लोग मारे गए थे। और ये वाला जो सवाल है ये UPSC CSE prelims 2021 में पूछा जा चुका है। मैंने इसे पहले भी अपने किसी एक lecture में मेंशन किया था, इसीलिए मैं बार-बार कहता हूं कि Pathfinder पर आने वाले लेक्चर्स को आप रेगुलरली देखिए। Pathfinder चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स को भी बताइए इस चैनल के बारे में जहां आपको क्वालिटी कंटेंट मिलता है।
Coming back to the topic, 1954 में east pakistan ने प्रोविंशियल इलेक्शंस करवाए, प्रांतीय चुनाव जो लोकल इलेक्शंस होते हैं। इन इलेक्शंस में मुस्लिम लीग के खिलाफ सारी लोकल रीजनल पार्टीज इकट्ठा हो गई और इन्होंने मुस्लिम लीग को बुरी तरह से हरा दिया। तो मुस्लिम लीग जिसने पाकिस्तान बनाया अभी 5-6 साल पहले, वो प्रोविंशियल चुनाव भी नहीं जीत पा रही थी। और जैसे ही चुनाव के नतीजे आते हैं तो दंगे शुरू हो जाते हैं, क्योंकि देखो जनरली कभी अगर कोई डोमिनेंट पार्टी हारती है तो ये इस तरह की राइटिंग या थोड़ा बहुत वायलेंस होता ही है। ये साउथ एशिया की हिस्ट्री में काफ़ी कॉमन आपको देखने को मिलेगा, एटलीस्ट पहले था, अभी तो इतना नहीं है। तो यहाँ पर जब दंगे होते हैं उसके बाद एक बार लगता है कि शायद ऑपोजिशन सरकार बना ही ना पाए, लेकिन फाइनली फजलुल हक जो कृषक श्रमिक पार्टी के थे, इन्होंने अवामी लीग के साथ मिलकर ये सरकार बना ली। लेकिन इन दंगों का और चुनाव के बाद आई अस्थिरता का बहाना बनाकर पाकिस्तान की केंद्र सरकार ने east pakistan में गवर्नर रूल एस्टैब्लिश कर लिया और यूनाइटेड फ्रंट को सरकार बनाने से वंचित कर दिया गया। मतलब सरकार बना ली थी लेकिन उनकी सरकार की जगह सेंट्रल रूल जैसे कि इमरजेंसी में होता है उस प्रकार का शासन यहाँ पर एस्टैब्लिश कर दिया जाता है। केंद्र सरकार की तरफ से एक सीनियर मिनिस्टर इस्कंदर मिर्जा को भेजा जाता है east pakistan कि वहां जाकर स्टेबिलिटी लेकर आओ, और यही इस्कंदर मिर्जा आगे चलकर पाकिस्तान के गवर्नर जनरल बन जाते हैं। और ये गवर्नर जनरल बने तब पाकिस्तान में बहुत इंस्टेबिलिटी आ गई। इन्होंने कम से कम 4 प्राइम मिनिस्टर्स को हटाया, बनाया, तो ये बहुत ही अनस्टेबल टाइम था पाकिस्तान के लिए। मिड नाइनटीन फिफ्टीज़ की हम बात कर रहे हैं। एक के बाद एक पाकिस्तान में 1955, 56 के आसपास कई प्राइम मिनिस्टर्स आते हैं जाते हैं, तो पाकिस्तान के लिए काफ़ी इंस्टेबिलिटी वाला टाइम था। तो जिस व्यक्ति को east pakistan में स्टेबिलिटी लाने के लिए भेजा गया वो खुद वेस्ट पाकिस्तान में इंस्टेबिलिटी लेकर आ गया। इसी समय 1956 में पाकिस्तान ने अपना सालों से लिखा जा रहा संविधान पूरा किया। पाकिस्तान ने अपने आप को एक इस्लामिक रिपब्लिक डिक्लेयर करके नेशनल पार्लियामेंट बनाने की घोषणा करी और इसमें 300 सदस्य होंगे जो चुनाव के द्वारा तय किए जाएंगे, और उसके अलावा कुछ सीटों पर महिलाओं का आरक्षण रहेगा, तो 10 सीटें महिलाएं के लिए, महिलाओं के लिए रखी गई, बाद में इसे बढ़ाकर 13 कर दिया गया था। इन 300 सीट्स में से 162 east pakistan में सीट्स रखी गई थी। तो आप देखेंगे कि वैसे पार्लियामेंट में मेजॉरिटी east pakistan की है, उसका कारण यह है कि आबादी east pakistan की ज़्यादा थी। It was approximately 63% of the entire population of Pakistan. लेकिन आप ये देखिए कि बजट के खर्च में कितना भेदभाव हो रहा है। east pakistan जहां आबादी ज़्यादा है वहां बजट का केवल 32% खर्च हो रहा है, 24%, 30%, अप्रोक्सीमेटली 30%। तो 60 टू 70% बजट कहाँ जा रहा है, जहां पर आबादी का 35 से 37% मौजूद है। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर देखने को मिलता है। तो इस आंदोलन की शुरुआत तो भाषा के मुद्दे के कारण हुई थी, उर्दू इंपोजिशन के कारण, लेकिन अब फाइनेंशियल स्थिति इस प्रकार की हो गई कि अवामी लीग कहने लगी कि ये वेस्ट पाकिस्तान की सरकार हमारा कभी भला नहीं कर सकती, तो अब हम 6 डिमांड रख रहे हैं, 6 पॉइंट्स हम सामने रख रहे हैं और इन 6 पॉइंट्स को पूरा किया जाए। तो 1966 में 6 पॉइंट मूवमेंट चलाया जाता है और इसके तहत east pakistan स्वायत्तता मांगता है, greater autonomy for the East Pakistan. पहली डिमांड, पाकिस्तान एक फेडरल स्टेट बने, यानी कि संघीय व्यवस्था में आए, जहां पर प्रांतों को बहुत ज्यादा अधिकार होंगे। टू बी स्पेसिफिक, डिफेंस और फॉरेन अफेयर्स को छोड़कर बाकी सभी सब्जेक्ट्स जिन पर कानून बनाए जा सकते हैं वो राज्यों को दे दिए जाएं, तो राज्यों की पावर बढ़ जाएगी, केंद्र सरकार की कम।
वित्तीय मामलों में भी स्वायत्तता की मांग रखी गई कि अलग करेंसी होगी और अलग फिस्कल पॉलिसी होगी। तो east pakistan की फिस्कल पॉलिसी इस्लामाबाद या वेस्ट पाकिस्तान तय नहीं करेगा। टैक्सेशन पावर्स होंगे स्टेट गवर्नमेंट के पास, to be specific east Pakistan के पास, और फॉरेन नेशंस के साथ व्यापार कैसा होगा ये हम तय करेंगे, और हमारा फॉरेक्स रिजर्व भी अलग होगा। And finally separate military and navy. तो मतलब इन्होंने बस एक अलग देश की डिमांड नहीं करी, बाकी सारी डिमांड रख दी। ऑफ कोर्स आप इन डिमांड्स को पढ़कर समझ गए होंगे कि वेस्ट पाकिस्तान के नेता इन डिमांड्स के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं रहे होंगे, क्योंकि ये सारे पावर अगर आप दे देते हो तो ऑलमोस्ट एक अलग कंट्री बनाने जैसा ही हो गया। लेकिन देखो, डिमांड कभी भी ज़्यादा रखी जाती है ताकि जब आप सेटल करें तो कॉम्प्रोमाइज़ करें तो थोड़े कम डिमांड पे सेटल कर लिया। अब मान लो उस समय वेस्ट पाकिस्तान की गवर्नमेंट बोलती कि ठीक है आइए बातचीत करते हैं, कुछ पावर्स दे देते हैं, तो they would have settled for this much. मतलब एक ही जनरल ट्रेंड होता है। I am not saying that Sheikh Mujibur Rahman would have settled for this और दैट, बट एक ओवरऑल ट्रेंड यही रहता है पॉलिटिक्स के अंदर कि डिमांड हमेशा ज़्यादा करी जाती है और फिर जब कॉम्प्रोमाइज़ होता है तो फिर थोड़े से कम डिमांड पर सेटल हो जाता है। अब कुछ जियोपॉलिटिक्स की बातें। जब ये सब कुछ घटनाक्रम चल रहा था सिक्सटीज़ में, उस समय यूएस के नेतृत्व में एक संगठन बना हुआ था SEATO, South East Asian Treaty Organisation. तो जैसे आपने नेटो के बारे में सुना होगा तो ये यूरोपियन देश नेटो का हिस्सा थे, उसी प्रकार से दक्षिण पूर्व एशिया के देश सियाटो का हिस्सा थे। तो जिसमें मेन एलाइज थे पाकिस्तान और थाईलैंड और ऑस्ट्रेलिया, ये भी शामिल है। तो इन देशों का मकसद क्या है कि कम्युनिज्म को, सोवियत यूनियन और चाइना की पावर को रोकना। खैर चाइना इतना बड़ा पावर नहीं था, mainly it was Soviet Union जिसकी पावर को दक्षिण पूर्व एशिया में रोकना था। वियतनाम वॉर उस समय ऑनगोइंग था, तो इसके खिलाफ सियाटो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट था यूनाइटेड स्टेट्स का। और पाकिस्तान में सियाटो का क्या रोल है, देखिए पाकिस्तान का ये वाला हिस्सा और ये दोनों ही हिस्से यूएस के लिए स्ट्रेटेजिकली काफी इंपॉर्टेंट थे because of the ongoing Vietnam war in South East Asia. तो पाकिस्तान के हाथ से east pakistan चला जाए ये बात यूएस को भी मंजूर नहीं थी। अब 1968 में अगरतला कॉन्स्पिरेसी केस में शेख मुजीबुर रहमान और अन्य बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया गया। कॉन्स्पिरेसी क्या थी, इन पर आरोप लगाया पाकिस्तान की सरकार ने कि ये भारत से सपोर्ट मांगने के लिए अगरतला गए थे, त्रिपुरा गए थे और इसीलिए इसको अगरतला कॉन्स्पिरेसी केस कहा जाता है। कई दशकों बाद प्रूव हुआ था कि एक्चुअली में ये आए थे भारत बात करने के लिए कि किस तरह से हमें सपोर्ट मिल सकता है, बट सिडिशन नहीं था, मतलब बात ये हो रही थी कि किस तरह से भारत इनके मूवमेंट को सपोर्ट कर सकता है। खैर पाकिस्तान की सरकार ने इन्हें जेल में डाल दिया और इसके बाद ये आंदोलन और तेज हो जाता है। अब 1970 में कुछ ऐसी घटनाएं होती हैं, कुछ नेचुरल डिजास्टर्स होते हैं जिसके कारण ये आंदोलन को और तेजी मिली और बल मिला। नवंबर 1970 के महीने में बंगाल की खाड़ी में आता है चक्रवर्ती तूफान भोला और इसने बांग्लादेश या east pakistan में लाखों लोगों की जान ले ली। बाढ़ आ गई, बाढ़ की स्थिति थी, देश की हालत बहुत खराब हो गई और ऐसे में पाकिस्तान के मिलिट्री रूलर याह्या खान ने कोई भी रिलीफ प्रोवाइड नहीं करी। तो केंद्र सरकार से उम्मीद करी जाती है कि जब राज्यों में परेशानी है, नेचुरल डिजास्टर है, तो रिलीफ पहुंचाई जाए, सहायता पहुंचाई जाए, वित्तीय सहायता, और हर प्रकार से जान माल को नुकसान होता है तो you need a lot of support.
लेकिन ये सपोर्ट पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने अपने ही देश के अंदर east pakistan में प्रोवाइड नहीं कराया। इनफैक्ट यूएस और यूके जो कि काफ़ी दानवीर बनते फिरते हैं, दुनिया में कहीं भी डिजास्टर होता है तो सबसे पहले घोषणा करते हैं कि हम यहाँ पर हेल्प कर रहे हैं, उन्होंने भी कोई हेल्प नहीं करी। तो इस तरह से east pakistan के लोगों को अपनी किस्मत पर छोड़ दिया गया। उसके अगले ही महीने पाकिस्तान में चुनाव होने वाले थे। अब जब नवंबर में इस तरह की स्थिति देखी लोगों ने और उसके बाद दिसंबर में चुनाव होंगे तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि क्या होगा। क्या कोई पश्चिमी पाकिस्तान की political parties PPP Pakistan People's Party के लिए वोट करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। तो 300 कॉन्स्टिट्यूएंसी जिनमें से 162 east pakistan में थी, इनमें चुनाव हुए तो यहाँ सारी की सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में आवामी लीग जीत गई। सिर्फ एक कॉन्स्टिट्यूएंसी थी जहाँ पर ये चुनाव हारे थे और एक में पोस्टपोन कर दिया गया था। So they got 160 seats out of 162 in East Pakistan. तो इस तरह से आवामी लीग ना केवल east pakistan बल्कि ओवरऑल 300 में से मेजॉरिटी लेकर आ गई। तो कायदे से सरकार किसकी बननी चाहिए थी? अवामी लीग शेख मुजीबुर रहमान की। कहां पर? केंद्र सरकार इनकी बननी चाहिए थी, क्योंकि 300 में से टोटल 160 इनके पास सीट्स थी। पीपीपी जो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी है, जो वेस्ट पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी थी, उसके पास 81 सीट्स आती हैं। तो ये भुट्टो की पार्टी थी, ठीक है। तो भुट्टो इसके लीडर थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। तो 81 और 160, आप देख रहे हो कितना ज़्यादा फर्क है। तो इनके पास तो मेजॉरिटी है ही नहीं, इन्हें 151 के आंकड़े तक पहुंचने के लिए दूसरों की सहायता लेनी पड़ेगी, लेकिन कोई दूसरी बड़ी पार्टी यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो बिल्कुल स्पष्ट था कि आवामी लीग को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया जाना चाहिए। लेकिन जुल्फिकार अली भुट्टो पीपीपी के लीडर और पाकिस्तान का जो पूरा मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है वो बिल्कुल नहीं चाहता था कि पूरे देश का भविष्य east pakistan के नेता के हाथ में या पार्टी के हाथ में दे दिया जाए। ऐसे में इन्होंने कोशिश करी, शेख मुजीबुर रहमान के साथ बातचीत करने की कोशिश करी कि देखो कुछ फॉर्मूला बना लेते हैं, पावर शेयरिंग कर लेते हैं। मुजीबुर रहमान ने कहा कि किस बात की पावर शेयरिंग, हमारे पास 160 सीट्स हैं, पावर शेयरिंग की आवश्यकता क्या है। लेकिन भुट्टो और पाकिस्तान का मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट जनरल याह्या खान ये किसी भी तरह के मुजीबुर रहमान की सरकार को बनने नहीं देना चाहते थे। अब पाकिस्तान में चल रहे इस सभी घटनाक्रम को भारत के द्वारा बहुत ही नज़दीकी से देखा जा रहा था और भारत ये देख रहा था कि किस प्रकार से इंडिया पाकिस्तान के रिलेशंस को फ्यूचर में ये तनाव अफेक्ट करेगा, यानी कि पाकिस्तान के अंदर जो तनाव है वो भारत के साथ रिश्तों को किस तरह से इम्पैक्ट करेगा। तो भारत ने पैरेलल में कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स किए थे जियोपॉलिटिक्स के संदर्भ में, जैसे कि 1971 में सोवियत यूनियन और भारत ने एक संधि साइन करी, ऑफिशियली एक ट्रीटी साइन करी जिसको कहा जाता है treaty of peace friendship and cooperation. तो इसमें आर्थिक, तकनीकी और मिलिट्री तीनों प्रकार के सपोर्ट का प्रावधान था। भारत के सामने उस समय कई प्रकार के ऑप्शंस थे। भारत को ये लग रहा था कि अगर मुजीबुर रहमान और जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच में किसी तरह का अरेंजमेंट हो जाता है, फिर भी पावर सारी जुल्फिकार अली भुट्टो और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के पास रहेगी। हो सकता है कि वो east pakistan में मुजीबुर रहमान को थोड़ा सा पावर दे दें, पावर शेयरिंग हो जाए, बट केंद्र की जो मेन पावर है वो जनरल जो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है उसी के पास रहने वाला है। एक और पॉसिबिलिटी उस समय ये थी कि आर्मी मुजीबुर रहमान के साथ कोई डील स्ट्राइक कर ले, हालांकि ऐसा हुआ नहीं। और तीसरा पॉसिबिलिटी जो भारत चाहता था वो ये कि अवामी लीग और मुजीबुर रहमान सरकार बनाए, क्योंकि उन्हें पता था कि वेस्ट पाकिस्तान के जो लीडर्स हैं वो ट्रेडिशनली एंटी इंडिया रहे हैं, आर्मी हमेशा एंटी इंडिया रही थी, तो भारत और पाकिस्तान के रिश्तों के लिए बेहतर यही होगा कि अवामी लीग की सरकार बने। हालांकि ये सभी पॉसिबिलिटीज़ गलत साबित हुई, क्योंकि ना तो मुजीबुर रहमान को किसी तरह का पावर शेयरिंग एग्रीमेंट इन्होंने दिया और ना ही उन्हें सरकार बनाने दिया गया। तो मुजीबुर रहमान को जब सरकार नहीं बनाने दिया तो east pakistan में लोग सड़कों पर उतर आए और सिविल डिसोबीडियंस की शुरुआत हो जाती है। 7 मार्च 1971 को शेख मुजीबुर रहमान ने ढाका में 20 लाख लोगों की एक रैली बुलाई और ये प्रो इंडिपेंडेंस रैली थी। इसमें इन्होंने अब सीधा ताल ठोक कर कह दिया कि हमें तो आज़ादी चाहिए, अब समय आ गया है कि हमें आज़ादी दे दें, क्योंकि उन्होंने देखा कि जब हमने डेमोक्रेसी के चुनाव के रास्ते से जाने की कोशिश करी तो चुनाव जीतने के बावजूद हमें सरकार नहीं बनाने दिया गया है। तो ऐसे में अब बांग्लादेश को इंडिपेंडेंट बनाना होगा, east pakistan को अलग करना होगा पाकिस्तान से। और 23 मार्च को इन्होंने बांग्लादेश का झंडा भी लहरा दिया और 23 मार्च को इन्होंने अपना इंडिपेंडेंस डे एक तरह से घोषित कर दिया। तो आज भी बांग्लादेश में 23 मार्च की काफ़ी इंपॉर्टेंस रहती है, ठीक है। और 23 मार्च बाय the way Pakistan का भी रिपब्लिक डे होता है और ये दिन इन्होंने भी चुना कि हम अपनी आज़ादी क्लेम कर रहे हैं। जैसे ही ये क्लेम किया गया शेख मुजीबुर रहमान के द्वारा, 25 मार्च को पाकिस्तान की आर्मी ने अपना ऑपरेशन सर्च लाइट शुरू किया। ये एक बहुत ही खतरनाक ऑपरेशन था जिसमें सिविलियंस को, पॉलिटिकल लीडर्स को, इंटेलेक्चुअल्स को टारगेट किया गया। वो लोग जो आम जनता के बीच में राजनीतिक चेतना का प्रचार प्रसार कर रहे थे। आर्मी ने अवामी लीग के लीडर्स को रातों रात अरेस्ट किया, कईयों को गोली भी मार दी गई और बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया गया। तो शेख मुजीबुर रहमान को अरेस्ट करके पाकिस्तान की, वेस्ट पाकिस्तान की एक जेल में डाल दिया गया। ढाका यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स, प्रोफेसर्स पर फायरिंग करी गई, कई बंगाली स्टूडेंट्स और इंटेलेक्चुअल्स मारे गए। और एक बात और यहाँ पर खास थी कि कई इंटेलेक्चुअल्स जैसे कि प्रोफेसर्स एटसेट्रा वो हिंदू थे यहाँ पर और उन पर गोलियां चलाई गई, उन्हें डायरेक्टली मार दिया गया क्योंकि वो भी काफ़ी हद तक इंडिपेंडेंस की बात कर रहे थे। 26 मार्च को अवामी लीग ने अनाउंस किया कि हम ऑफिशियली अलग होना चाहते हैं, we want secession, और हम आज से एक अलग देश हैं। और ऑपरेशन सर्च लाइट जो पाकिस्तान आर्मी ने शुरू किया था ये कई हफ्तों तक कंटिन्यू रहता है, जिसमें Bangladeshi freedom fighters, minority Hindu population, teachers, students और एक्टिविस्ट को बहुत ही निर्मम तरीके से मारा गया, डायरेक्टली गोलियां मार दी गई, लोगों को जेल में डाल दिया, बताया नहीं कि कहाँ पे डाल रहे हैं जेल में। इस पूरे ऑपरेशन में ये कई महीनों तक चलता रहा था। बाय the way 3 से 5 लाख लोग मारे गए, यानी कि ये जो जेनोसाइड है इसे जेनोसाइड ही कहा जाता है कि बांग्लादेश में लोगों का जेनोसाइड किया गया पाकिस्तान की आर्मी के द्वारा। इसमें 5 लाख लोग मारे जाते हैं और 2 से 4 लाख बंगाली औरतों का बलात्कार किया जाता है। और ये एक बहुत बड़ी मानव त्रासदी थी। It is one of the largest human tragedies of the twentieth century.
जो बंगाली इंटेलेक्चुअल्स को मारा गया था उसको ये डिपिक्ट करता हुआ एक स्टैचू है बांग्लादेश में, आप देख सकते हैं। यहाँ लोगों के हाथ बंधे हुए हैं और उन्हें गोली से मारा जा रहा है। जब इतने लाख लोगों को मारा गया और गड्ढों में फेंक दिया गया तो उनके कंकाल कई जगह बरामद हुए हैं। इस तरह के उनके मॉर्टल रिमेन्स आज कई सारे म्यूजियम्स में बांग्लादेश में आप देख सकते हैं। अब बांग्लादेश के लोगों ने अपने देश को आज़ाद कराने के लिए मुक्ति वाहिनी की स्थापना करी। मुक्ति वाहिनी यानी कि फ्रीडम फोर्स, ये उन लोगों के माध्यम से बनाई गई थी जो पाकिस्तानी आर्मी को छोड़कर आ गए थे, क्योंकि उन्होंने देखा कि हमारे ही लोगों के खिलाफ कितना अत्याचार हो रहा है। तो कई बंगाली लोग जो पाकिस्तान आर्मी में थे उन्होंने आर्मी छोड़ दी और मुक्ति वाहिनी के अंदर लोगों को ट्रेन करना शुरू किया। तो ये एक अंडरग्राउंड रेजिस्टेंस फोर्स था, इन्होंने हथियार उठाकर लड़ना शुरू किया और इस मुक्ति वाहिनी को भारत ने भी सपोर्ट किया। तो भारत के सपोर्ट के माध्यम से, चाहे वो ट्रेनिंग हो, चाहे वो हथियार हो, या फिर फाइनेंशियली सपोर्ट डेफिनेटली इंडिया ने किया। इसमें इंटेलिजेंस ब्यूरो, रॉ, इनका भी काफ़ी रोल रहा था। और मुक्ति वाहिनी के जो अटैक्स हैं वो धीरे धीरे पाकिस्तान के अथॉरिटीज़ पर, आर्मी के कैंप्स पर बढ़ते जाते हैं। तो ये सब कुछ चल रहा था अप्रैल, मई, जून, जुलाई के समय में। अब भारत के सामने कई प्रकार के ऑप्शंस थे। तो ये तो लगने लग गया था कि भारत शायद इंटरवीन करेगा, हस्तक्षेप करेगा, मुक्ति वाहिनी को मिलिट्री सपोर्ट देकर बांग्लादेश को आज़ाद करा देगा। ये डर पूरी तरह से था। 1971 का जो समर सीजन था उसी के समय से भारत की आर्मी तैयार होनी भी स्टार्ट हो गई थी। तो ये जो बंगाली अपराइजिंग है ये भारत के लिए एक अपॉर्चुनिटी ऑफ द सेंचुरी के रूप में सामने आया कि पाकिस्तान इतना कमज़ोर है कि इसे दो हिस्सों में तोड़ा जा सकता है और इसका भारत को डेफिनेटली बेनिफिट हुआ है और भविष्य में भी होता रहेगा, क्योंकि जब पाकिस्तान ईस्ट और वेस्ट दोनों साइड पे था तो भारत को हमेशा एक टू फ्रंट वॉर का खतरा था। फॉर एग्जांपल 1965 में जब लड़ाई हुई थी उस समय भारत की फौज का एक बहुत बड़ा हिस्सा बांग्लादेश के बॉर्डर को गार्ड कर रहा था। हालांकि वहां पर ज़्यादा लड़ाई हुई नहीं थी, लेकिन हमारे बहुत ज़्यादा मिलिट्री रिसोर्सेज बांग्लादेश के बॉर्डर पर तैनात थे, जिसके कारण हम पश्चिमी फ्रंट जो है उसमें और ज़्यादा एफर्ट्स नहीं डाल पाए। तो इसीलिए भारत के पास एक सुनहरा मौका था कि पाकिस्तान को दो हिस्सों में तोड़कर हमेशा के लिए कमज़ोर कर देने का, and definitely India did that. तो भारत में डिसीजन मेकर्स ने कहा कि चलो हम अपने ऑप्शंस देख लेते हैं। मान लो कि ये जो east pakistan नया देश है, टेक्निकली तो वो पाकिस्तान था उस समय, तो हो सकता है कि उसमें भी ऐसे लोग सत्ता में आ जाएं जो भारत के फेवर में ना हो आज से 20 साल 30 साल बाद। हो सकता है कि ये इटर्नल एलाई ना बने, यानी कि हमारा हमेशा का साथी ना बने, लेकिन ये वेस्ट पाकिस्तान जितना खतरा कभी भी पोज नहीं करेगा। और रियलिटी में हुआ क्या, कुछ सालों के लिए बांग्लादेश थोड़ा सा भारत के खिलाफ था, एटीज़ की बात है जब वहाँ पे मिलिट्री तानाशाही वगैरह थी, लेकिन मोर और लेस बांग्लादेश भारत के फेवर में ही रहा है। और ये जो उस समय एक चांस लिया था भारत के स्ट्रैटेजिक एस्टैब्लिशमेंट ने, सरकार ने, वो बिल्कुल सही साबित हुआ है। तो कभी-कभी बांग्लादेश थोड़ा सा नाराज़ हो भी जाता है भारत से, लेकिन वो सब पॉलिटिक्स के कारण रहता है। Mostly it has been favouring India, काफ़ी हद तक भारत के फेवर में ही रहा है। एटलीस्ट कोई मिलिट्री थ्रेट बांग्लादेश से 50 सालों में भारत को नहीं देखने को मिला है। तो एट वर्स्ट क्या हो सकता था उस समय 1971 में कि थोड़ा बहुत परेशान होता, रिलेशनशिप इतनी अच्छी नहीं रहती, लेकिन वो तो भारत की आदत है, हमारी सारे पड़ोसियों से छोटी मोटी कुछ ना कुछ चलती रहा, चलता रहता है, तो ऐसा ही बांग्लादेश के साथ होगा। बट हाँ, पाकिस्तान जितना डैमेज यहाँ पर नहीं हो सकता, ना ये देश कर सकता था। एक और ऑप्शन ये था कि भारत कुछ नहीं करता, भारत चुपचाप बैठा रहता, मुक्ति वाहिनी को थोड़ा बहुत ट्रेनिंग हथियार मुहैया करवाते रहते जैसा चल रहा था, या फिर वो भी नहीं करवाते। तो अल्टीमेटली देखो, जिसको आज़ाद होना होता है वो देश आज़ाद तो हो ही जाता है, 10 साल लगे, 20 साल लगे, 30 साल लगे। तो लग यही रहा था कि मुक्ति वाहिनी आज़ाद करवा देगी देश को। तो बांग्लादेश अगर आज़ाद हो जाता बिना भारत की मदद से, तो हमेशा मुक्ति वाहिनी के लीडर्स जो भविष्य में बांग्लादेश के लीडर्स बनते वो भारत से नाराज़ रहते कि आपने ज़रूरत के समय हमारी मदद नहीं करी, क्योंकि भारत शुरुआत से 1950 के दशक से बांग्ला भाषा के मूवमेंट को सपोर्ट करता आ रहा था, चाहे वो अपने प्रोपेगेंडा के माध्यम से हो या फाइनेंशियल सपोर्ट के माध्यम से, तो सपोर्ट हमेशा था। लेकिन जब क्रूशियल समय आया, जब मौका आया कि आपको एक्चुअल मिलिट्री सपोर्ट देना था, तब अगर भारत पीछे हट जाता तो डेफिनेटली बांग्लादेश के जो फ्यूचर लीडर्स हैं वो भारत से हमेशा खफा रहते, या फिर वो कभी इतनी अच्छी दोस्ती या अच्छा, इतना अच्छा रिलेशनशिप भारत से नहीं बनाते। ऑपरेशन सर्च लाइट के दौरान हमने ये भी देखा कि किस तरह से बांग्लादेशी एलीट को मारा जा रहा था, और अगर भारत कुछ नहीं करता तो ये भारत की दुनिया के सामने एक हमेशा इमेज बन जाती कि भारत अपने दोस्तों की मदद के लिए कभी आगे नहीं आता। एक और प्रॉब्लम ये थी कि जिन देशों में लंबे गृह युद्ध चलते हैं वहाँ पर मोस्टली ऐसे लोग सत्ता में आ जाते हैं जो बहुत रेडिकलाइज्ड हैं, जो बहुत एक्सट्रीम व्यूज़ रखते हैं। ये दुनिया के हर देश में देखा गया है। तो अगर अवामी लीग, जो काफ़ी हद तक भारत के फेवर में थी, अवामी लीग अगर साइडलाइन हो जाती और उसकी जगह हथियारबंद ऐसी पार्टीज आगे आ जाती, जैसे कि उस समय भी कुछ अलग Awami party, national Awami party, communist party वहाँ बांग्लादेश में थी, तो अगर ये पार्टीज जो चाइना के फेवर में थी अगर ये ज़्यादा पावरफुल हो जाती हैं तो वहाँ पर एक लेफ्ट विंग इंसर्जेंसी चालू हो सकती थी। भारत में भी नक्सलवाद शुरू हो चुका था, उसी समय नया नया शुरू हुआ था नक्सलवाद माओइस्ट आइडियोलॉजी के पीछे, और ये नक्सलाइट मूवमेंट भारत के ईस्टर्न मूवमेंट, ईस्टर्न रीजन्स में जो था उसे बांग्लादेश से सपोर्ट मिलता तो भारत के लिए काफ़ी खतरनाक स्थिति होती from a security point of view. तो भारत ये कभी नहीं चाहता कि बांग्लादेश में भी एक नक्सलाइट मूवमेंट या लेफ्ट विंग इंसर्जेंसी शुरू हो। तो ऐसे में इस माओइस्ट इंस्पायर्ड गुरिल्ला मूवमेंट को रोकने के लिए अवामी लीग को सपोर्ट करना काफ़ी ज़रूरी था। तो जुलाई अगस्त 1971 आते आते भारत के सामने एक और समस्या आती है रेफ्यूजीज़ की। तो बड़ी संख्या में, लाखों की संख्या में रेफ्यूजीज़ आना शुरू होते हैं। इनफैक्ट अल्टीमेटली करोड़ों में करोड़ों की संख्या में रेफ्यूजीज़ आए थे। तो भारत के पश्चिम बंगाल और असम राज्यों में बहुत सारे रेफ्यूजी आकर, शरणार्थी आकर रहने लगे। बॉर्डर उस समय बिल्कुल पोरस था, आज की तरह तारबंदी वगैरह नहीं थी, तो आसानी से बॉर्डर क्रॉस करके लोग आना शुरू हुए और भारत ने उनको शरण दी, उनको खाने पीने की उनकी व्यवस्था करी, रहने के लिए कैंप्स बनाए। अब हो ये रहा था कि 90% रेफ्यूजीज जो थे वो हिंदू थे, क्योंकि हिंदुओं के साथ इतना बुरा बर्ताव किया जा रहा था पाकिस्तान आर्मी के द्वारा कि हिंदू सबसे पहले देश छोड़कर भाग रहे थे, भारत आ रहे थे। भाग क्या रहे थे, उनकी जान पर बनाई थी तो आना ही पड़ेगा देश छोड़कर अपना, तो वो भारत में आकर रहने लगे। अब पश्चिम बंगाल के जो बड़े बड़े बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो मुस्लिम मेजॉरिटी थे, और वहाँ पर जब हिंदू आबादी रेफ्यूजीज के आकर रहने लगी तो ऐसे में एक और सीरियस थ्रेट था कि कम्युनल वायलेंस शुरू ना हो जाए। अल्टीमेटली एक करोड़ रेफ्यूजीज जब भारत आ जाते हैं तो भारत सरकार पर भी बहुत दबाव पड़ा कि कब तक हम रेफ्यूजीज को शरण दे सकते हैं। भारत खुद कोई इकोनॉमिक सुपर पावर नहीं है कि उसके पास इतना पैसा है कि सारे शरणार्थियों को एस्टैब्लिश करके सेटल कर दे, सबको रोजगार दे दे। तो कुल मिलाकर भारत के पास एक और रीज़न आ गया था हस्तक्षेप करने का, जो भारत ने बाद में ऑफिशियल रीज़न यही दिया था दुनिया के सामने कि हम इतने शरणार्थियों को यहाँ पर हमारे यहाँ सेटल नहीं कर सकते। We can not indefinitely bear the economic burden of such a huge refugee population without severe damage to its own economy. तो ये तो आप सभी को पता होगा कि भारत ने हस्तक्षेप किया, लेकिन भारत ने तुरंत हस्तक्षेप नहीं किया। जुलाई, अगस्त, सितंबर कई महीने बीत गए, भारत ने ना तो अपनी आर्मी भेजी, ना ही अपनी आर्मी को रेडी किया। भारत शुरुआत में बिल्कुल न्यूट्रल रह रहा था। भारत ने डिप्लोमेसी के तरीके से कोशिश करी कि वो इस मैटर को सॉल्व कर ले, अपना आर्थिक सहयोग अवामी लीग को दिया, मुक्ति बाहिनी को दिया, और यूएन में कई बार इस मुद्दे को उठाया कि बांग्लादेश में, east pakistan में पाकिस्तान की सरकार जनसंहार कर रही है। तो ये बातें बार बार भारत ने रेज करी, लेकिन दुनिया में उस वक्त कोई सुनने वाला नहीं था। बांग्लादेशियों के साथ जो हुआ उसको लेकर यूएस, यूके जैसे बड़े बड़े देशों ने यूएन में एक प्रस्ताव तक पारित नहीं किया। इनफैक्ट east pakistan में जो यूएस एम्बेसडर उस समय गए थे, मतलब एक डिप्लोमेटिक जूनियर ऑफिसर थे, उन्होंने अपने खुद के देश की सरकार को कई सारे टेलीग्राम लिखे कि देखिए यहाँ पर जेनोसाइड हो रहा है, you have to stop this genocide. US government कुछ नहीं कर रही थी क्योंकि उसे पाकिस्तान की सहायता चाहिए थी शीत युद्ध में। कोल्ड वॉर में पाकिस्तान अमेरिका का एक बहुत ही महत्वपूर्ण सहयोगी था। याद करो मैंने आपको बताया था सियाटो के बारे में, तो उसे सियाटो में पाकिस्तान की आवश्यकता थी सोवियत यूनियन को काउंटर करने के लिए, तो इसीलिए यूएस वहां पर बिल्कुल चुपचाप बैठा रहता है। आखिरकार नवंबर 1971 आते आते ये पाकिस्तान को लगने लगा कि अब भारत हम पे कभी भी हमला कर सकता है, क्योंकि डिप्लोमेसी फेल हो चुकी थी, बाकी सारे तरीके फेल हो चुके थे। तो अब पाकिस्तान ने ये सोचा कि भारत हम पे हमला करे उससे पहले हम भारत के हवाई जहाज़ों को, एयर बेसिस को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो 3 दिसंबर 1971 ने पाकिस्तान ने ऑपरेशन चंगेज़ खान लॉन्च करके भारत के एयर बेसिस पर हमला किया। भारत के कई फॉरवर्ड एयर बेसिस पर बम गिराए गए, इससे काफ़ी नुकसान भी पहुंचा भारत को, लेकिन इतना नुकसान नहीं पहुंचा कि हमारी एयरफोर्स पूरी तरह से निष्क्रिय हो जाए। काफ़ी हद तक हमारे एयरफोर्स के जो फाइटर जेट्स हैं वो बच गए थे, लेकिन फिर भी डैमेज एयर स्ट्रिप्स को बहुत ज़्यादा हो गया था। और इसीलिए अभी आप देखोगे कि भारत सरकार जो भी एक्सप्रेसवे बनाती है उस पर इंडियन एयरफोर्स अपने प्लेन को उतार कर एक ट्रायल रन कर लेती है, ताकि भविष्य में कभी ऐसी स्थिति हो तो हमारे पास एक ऑल्टरनेट एयर स्ट्रिप होनी चाहिए। तो भारत ने पहले हमला यहाँ पर नहीं किया, पाकिस्तान की तरफ से प्री एम्प्टिव स्ट्राइक करी गई। प्री एम्प्टिव का मतलब होता है कि कोई आप पर हमला करने वाला है उससे पहले आप उस पर हमला कर दो। भारत ने तुरंत जवाबी कार्रवाई करते हुए पाकिस्तान के मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट्स पर बमबारी करी और इस तरह से युद्ध की शुरुआत हो जाती है। इस युद्ध के दौरान कई बड़ी बड़ी मिलिट्री बैटल्स होती हैं इंडियन और पाकिस्तान आर्मी के बीच में। Battle of Chhamb, battle of Basantar, Longewala, battle of Hilli, और ये सभी लेजेंडरी लड़ाइयाँ हैं भारत के और पाकिस्तान के युद्ध में। इन सब में कई मेडल्स भी जीते गए हमारे सैनिकों द्वारा। तो इन लड़ाइयों में हर जगह पाकिस्तान की हार होती है। Pakistan was defeated badly militarily. और ये सारी लड़ाइयाँ बाय द वे पश्चिमी फ्रंट पर हो रही हैं, वेस्टर्न फ्रंट, यानी कि भारत का जो राजस्थान पंजाब वाला बॉर्डर है वहां पर ये लड़ाइयाँ हो रही है और ये वेस्ट पाकिस्तान वाले फ्रंट पर है। दूसरी ओर जो east pakistan वाला फ्रंटियर है यहाँ पर, यहाँ पर अब भारत की आर्मी अटैक की तैयारी कर रही है और दोनों तरफ से अब इंडियन आर्मी एंगेज करती है। यहाँ पर भी लड़ाई हो रही है इस बॉर्डर पर और यहाँ से हम अटैक करते हैं। तो यहाँ पर तो मोस्टली डिफेंसिव वॉर था क्योंकि हमने पाकिस्तान के अंदर एंट्री करके अटैक नहीं किया था, we were defending our borders on the western front. लेकिन हाँ, ईस्टर्न फ्रंट पर यहाँ पर पाकिस्तान की आर्मी के जेनोसाइड को रोकने के लिए finally India decided to send its army into East Pakistan और यहाँ पर मुक्ति बाहिनी के लोकल सपोर्ट के माध्यम से भारत की सेना ने बहुत ही कम दिनों के अंदर अंदर पूरे east pakistan को अपने कंट्रोल में ले लिया। It is one of the finest campaigns, मतलब स्ट्रेटेजिकली टैक्टिकली अगर आप देखें तो बांग्लादेश कोई छोटा मोटा देश नहीं है, यहाँ पे बहुत सारी नदियाँ हैं। तो जब नदियाँ होती है तो उन्हें क्रॉस करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि क्या होता है कि ब्रिज उड़ा देते हैं। जब भी पता होता है सामने से कोई आर्मी आ रही है तो सबसे पहला काम यही किया जाता है कि ब्रिज को उड़ा दो, बोट्स वगैरह को जला दो। तो इतनी सारी नदियों को क्रॉस करके पूरे टेरिटरी को अपने कंट्रोल में लेना कोई आसान काम नहीं था, लेकिन इंडियन आर्मी ने ये काम एक डेढ़ दो डेढ़ हफ्ते के अंदर अंदर कर दिया था। हार्डली टेन डेज के अंदर ये पूरी लड़ाई खत्म भी हो गई थी। और 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान की आर्मी ने, जो यहाँ पर east pakistan में स्थित थी, उसने सरेंडर कर दिया। और 1971 के इस युद्ध में एक और एंगल है जो आपको याद रखना है, डायरेक्टली एग्जाम्स में पूछा भी जाता है कि कोल्ड वॉर की पॉलिटिक्स यहाँ पर क्या चल रही थी, इसको समझिए। देखिए, शीत युद्ध क्या था, यूएसए और यूएसएसआर आमने सामने थे, दोनों ने अपनी साइड में कई सारे देशों को कर रखा था। यूएस ने पाकिस्तान को पूरी तरह से अपने खेमे में कर रखा था। भारत को यूएसएसआर की यहाँ पर आवश्यकता क्यों पड़ी, क्योंकि उसे पता था कि पाकिस्तान पर हमला किया है तो यूएसए का कुछ ना कुछ रिटेलिएशन होगा। तो इंडिया ने उसी साल यूएसएसआर के साथ संधि साइन करी थी पहले, और अब यूएसएसआर को कहा कि देखो आपको देखना है, अगर यूएसए कुछ करता है तो you have to take care of that. तो Bangladesh Liberation War के दौरान सोवियत यूनियन भारत को सपोर्ट कर रहा था, यूएस पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा था। एक चाइना का एंगल भी यहाँ पर था। पहले यूएस चाइना के फेवर में नहीं था, यूएस इनफैक्ट चाइना को रिकॉग्नाइज ही नहीं करता था। पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की मैं बात कर रहा हूँ। पहले वो केवल ताइवान जो रिपब्लिक ऑफ चाइना है उसे रिकॉग्नाइज किया करते थे, लेकिन 1969 आते आते US People's Republic of China से बातचीत शुरू कर चुका था और भारत को पता था कि अगर यूएस चाइना की दोस्ती हो गई है तो ये हमारे लिए कितना खतरनाक होगा। एक तरफ पाकिस्तान, एक तरफ चाइना और दोनों का दोस्त अमेरिका, तो ये भारत के लिए बहुत ही खतरनाक स्थिति हो सकती थी। लेकिन किस्मत से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना होती है, साइनो सोवियत स्प्लिट। तो साइनो सोवियत स्प्लिट क्या था, यूएसएसआर और चाइना जो दोनों कम्युनिस्ट कंट्रीज थे, लेकिन कुछ बातें हो गई आपस में, दोनों की अनबन हो गई, जिसके कारण ये दोनों पूरी तरह से अलग हो गए डिप्लोमेटिकली अगर आप देखें तो। तो इसीलिए 1971 आते आते यूएस ने फॉर्मली जब रिकॉग्नाइज किया पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को, तो उस समय ताइवान एकदम से चौंक गया कि हमारा जो दोस्ती यारी थी उसका क्या होगा। यूएस ने कहा कि देखो दोस्ती यारी बराबरी के लोगों में करी जाती है, तुम बहुत ही छोटे देश हो तो तुमसे दोस्ती यारी रखेंगे लेकिन इससे भी करनी पड़ेगी। पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना जो इतना बड़ा देश है उसको भी अब हम रिकॉग्नाइज करेंगे। चाइना और यूएस की इस दोस्ती को कराने वाला देश था पाकिस्तान। तो पाकिस्तान ने मध्यस्थ की भूमिका निभाई और अब वो बड़ा खुश था कि चाइना हमारे साथ है, यूएस हमारे साथ है, तो भारत के ऊपर बहुत बड़ा दबाव है and India can not do anything. Definitely US ने पाकिस्तान की मदद भी करी। उसने अपने सबसे बड़े जहाज़ों में से एक यूएसएस एंटरप्राइज को इंडियन ओशन में भेज दिया। ये एक विमान वाहक पोत है और आप जानते ही हैं कि एयरक्राफ्ट कैरियर्स की कितनी इंपॉर्टेंस होती है। ये अपने आप में एक चलते फिरते मिलिट्री बेस के रूप में काम करते हैं। तो यूएसएस एंटरप्राइज को भारत की नेवी को काउंटर करने के लिए भेज दिया गया था इंडियन ओशन रीजन में। भारत की नेवी पाकिस्तान के कराची पोर्ट को पूरी तरह से बंद कर चुकी थी। इंडिया की नेवी ने कराची पोर्ट में कई सारे पाकिस्तानी नेवी के जहाज़ों को डुबा दिया था and Karachi port was completely blockaded. यानी कि पाकिस्तान यहाँ से आप देखिए कराची पोर्ट से कुछ भी नहीं कर पाया। उसके जहाज़ों को भेजना था यहाँ बांग्लादेश मदद करने के लिए या फिर इंडिया के पोर्ट्स पर हमला करने के लिए, वो कुछ नहीं कर पाया क्योंकि इंडिया की नेवी ने पहले ही कराची पोर्ट को यहाँ पर घेर लिया। अब इस घेराव को तोड़ने के लिए यूएसएस एंटरप्राइज को भेजा गया था, लेकिन यूएसएस एंटरप्राइज को रोकने के लिए सोवियत यूनियन ने अपनी नेवी को भेजा बे ऑफ बंगाल में, और इस तरह से यूएसएस एंटरप्राइज को ज़्यादा करने के लिए, कुछ भी ज़्यादा करने के लिए मौका ही नहीं मिला। So USS Enterprise was checked by the Soviet ships, और ये सब चल रहा था because of cold war geopolitics. तो सोवियत पैसिफिक फ्लीट के यहाँ पहुंचने के कारण यूएस के जो जहाज़ हैं वो पूरी तरह से न्यूट्रलाइज हो जाते हैं और भारत की नेवी को एक खुली छूट मिल गई कि वो पाकिस्तान पर पूरा दबाव बनाकर रख सके, और इसी के माध्यम से भारत ने पाकिस्तान की नेवी को कंप्लीटली कट ऑफ कर दिया। तो इस प्रकार से भारत को सोवियत यूनियन से यहाँ पर सहायता प्राप्त होती है। अब यूएस यहाँ पर उम्मीद कर रहा था कि इधर से पाकिस्तान को भारत ने कट ऑफ कर दिया है तो चाइना यहाँ से दबाव बनाए। चाइना की आर्मी अगर यहाँ पर कुछ भी दबाव, थोड़ा बहुत भी कुछ कर देती है, मान लो अपने आर्मी को बॉर्डर पर लाकर तैनात करना शुरू कर दिया बड़ी संख्या में, तो इंडिया अपने आर्मी रिसोर्सेज को अपने पश्चिमी और पूर्वी बॉर्डर से निकाल कर चाइना के बॉर्डर पर लेकर जाएगा। तो ये यूएस की उम्मीद थी। इसके लिए यूएस ने चाइना के साथ बहुत बातचीत करने की कोशिश करी। अभी अभी दोनों की नई नई दोस्ती हुई थी, लेकिन चाइना ने मना कर दिया कि देखो नई दोस्ती है, आपकी दोस्ती का सम्मान करते हैं, लेकिन ये हरकत हम नहीं करेंगे, हम हमारी आर्मी को इधर नहीं लेके जाएंगे। कारण क्या है? सोवियत यूनियन। तो सोवियत यूनियन और चाइना का जो बॉर्डर है, उत्तरी बॉर्डर, वहां पर एक डिस्प्यूट हुआ था 1969 में, जिसमें चाइना ने मुंह की खाई थी। चाइना बहुत बुरी तरह से यहाँ पर हारा था। तो चाइना अब नहीं चाहता था कि वो फिर से सोवियत यूनियन को नाराज़ करे, और आप जानते ही हैं सोवियत यूनियन भारत के फेवर में था, तो इसीलिए चाइना ने यूएस की इस रिक्वेस्ट को मना कर दिया कि नहीं, हम हमारी आर्मी को बॉर्डर पर तैनात नहीं करेंगे भारत पर दबाव बनाने के लिए। तो इस प्रकार से चाइना वाला बॉर्डर हमारा सिक्योर, पश्चिमी बॉर्डर पर हमने पाकिस्तान की आर्मी को पीछे धकेल दिया, पाकिस्तान की नेवी को यहाँ पर ब्लॉक करके रख दिया है और अब east pakistan अलग थलग पड़ चुका है और इसकी सहायता करने के लिए ना तो चाइना आएगा ना यूएस आ सकता है। भारत के पास अब गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी। यहाँ पर इंडिया की आर्मी ने हमला किया। ऑल्दो यहाँ पर पाकिस्तान की आर्मी बहुत बड़ी संख्या में मौजूद थी, बट वो कुछ नहीं कर पाए। इंडियन आर्मी ने कुछ ही दिनों के अंदर यहाँ जीत हासिल कर ली। 16 दिसंबर 1971 को ये लड़ाई खत्म हो जाती है। पाकिस्तान की आर्मी टॉप लीडरशिप सरेंडर कर देती है और 93,000 पाकिस्तानी सोल्जर्स जो यहाँ बांग्लादेश में तैनात थे वो सरेंडर करके भारत के युद्धबंदी बन जाते हैं। They become the prisoners of war. World war 2 के बाद में ये सबसे बड़ी संख्या थी प्रिजनर्स ऑफ वॉर की। It was the largest number of POWs taken in any war after second world war. और बांग्लादेश की इस दिन हो जाती है आज़ादी। तो ये वो ऐतिहासिक फोटो है जब पाकिस्तान की आर्मी के लेफ्टिनेंट जनरल ए ए के नियाजी सरेंडर के कागज़ के ऊपर साइन कर रहे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा और पीछे भारत के अन्य टॉप मिलिट्री और नेवल जनरल्स कमांडर्स ये यहाँ पर खड़े होकर इस ऐतिहासिक क्षण को देख रहे हैं। 8 जनवरी 1972 को युद्ध खत्म होने के कुछ दिन बाद शेख मुजीबुर रहमान को पाकिस्तान की जेल से आज़ाद किया गया। जब पता चल गया ना पाकिस्तान को कि भाई अब हार गए हैं, अब तो कुछ नहीं हो सकता, तो अंतर्राष्ट्रीय दबाव भी बना। अल्टीमेटली मुजीबुर रहमान को बांग्लादेश भेजा गया। बांग्लादेश में उन्हें एक हीरो की तरह वेलकम किया जाता है और मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के पहले प्रधानमंत्री बन जाते हैं। भारत और बांग्लादेश के रिश्ते कुछ सालों तक बहुत अच्छे रहे जब तक मुजीबुर रहमान जिंदा थे, लेकिन कुछ ही वर्ष बाद उनकी हत्या कर दी गई। उन्हीं के अपने आर्मी जनरल्स ने एक तख्ता पलट किया और मुजीबुर रहमान और उनके पूरे परिवार की निर्ममता से हत्या कर दी गई। और उसके बाद कुछ साल ऐसे थे, लगभग एक डेढ़ दशक का समय था जब भारत बांग्लादेश के रिश्ते बहुत अच्छे, बहुत मधुर नहीं थे। लेकिन अगेन नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद से जब से सिविलियन गवर्नमेंट्स लौटी हैं तब से इंडिया पाकि-, इंडिया बांग्लादेश के रिलेशंस आर गुड। फिर शिमला एग्रीमेंट की बात करते हैं तो शिमला समझौता हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में। यहां पर बांग्लादेश का रोल नहीं था। This agreement was completely between India and Pakistan. 2 जुलाई 1972 को इसे साइन किया गया। युद्ध खत्म होने के 6 महीने बाद एक शांति वार्ता बुलाई गई। शिमला में हमने पाकिस्तान के तत्कालीन प्रधानमंत्री जुल्फिकार अली भुट्टो को इनवाइट किया। हमारी ओर से प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी इस एग्रीमेंट पे सिग्नेचर करती हैं। तो भुट्टो और गांधी के द्वारा साइन किया गया ये एग्रीमेंट शिमला एग्रीमेंट कहलाता है। इसमें मेजर पॉइंट्स ये थे। सबसे पहले लाइन ऑफ कंट्रोल जो जम्मू कश्मीर में थी उसे ऑफिशियली रिकॉग्नाइज किया गया। पहले इसे सीज फायर लाइन कहा जाता था, लेकिन अब इसे ऑफिशियली लाइन ऑफ कंट्रोल के रूप में रिकॉग्नाइज कर दिया। पाकिस्तान भारत दोनों ने इस बात पर सहमति जताई कि अब ये लाइन जो है इसको हम फिलहाल के लिए एक टेम्परेरी बॉर्डर के रूप में देख रहे हैं, it is not the permanent border. लेकिन जब तक कश्मीर मसले का पूरा हल नहीं हो जाता तब तक ना तो आप इससे आगे बढ़ेंगे ना हम इससे आगे बढ़ेंगे। So this will be the line of control that controls both the armies.
और कश्मीर के मुद्दे का सॉल्यूशन दोनों शांति से करेंगे, पीसफुल बाईलैटरल नेगोशिएशन, युद्ध की जरूरत नहीं है और किसी अन्य देश को इन्वॉल्व नहीं करेंगे। It will be a bilateral negotiation between India and Pakistan. Bharat ने तिरानवे हजार पाकिस्तानी सैनिकों को जिन्हें युद्धबंदी बना रखा था उन्हें फिर से अपने देश भेजने का वादा किया और भेज भी दिया गया कुछ ही हफ्तों के अंदर। और जितनी भी ज़मीन हमने पाकिस्तान की ली थी वो फिर से पाकिस्तान को दे दी गई। एक्चुअली वेस्टर्न फ्रंट पे लाहौर शहर तक इंडियन आर्मी पहुंच गई थी, तो कई जगह 10, 20, 50 किलोमीटर तक इंडियन आर्मी अंदर चली गई थी, तो वो ज़मीन हमने अपने कंट्रोल में रखी थी, सो that of course उसमें क्या होता है कि आप नेगोशिएट बेहतर कर पाते हैं, तो इंडिया ने ये ज़मीन सारी पाकिस्तान को वापस दे दी। भारत यहाँ चाहता तो लाहौर सिटी को अपने कंट्रोल में ले सकता था। इंडियन आर्मी लाहौर शहर के आउटस्कर्ट्स तक पहुंच गई थी, लाहौर को चारों तरफ से इंडियन आर्मी ने घेर लिया था, लेकिन फिर भी वहाँ पर आर्मी रुक गई। युद्ध खत्म हो गया था 16 दिसंबर को और इसीलिए लाहौर सिटी कब्जा नहीं किया, वरना आज लाहौर भी हमारे पास होता। एनीवेज, जो भी इंटरनेशनल बॉर्डर था उसको, उसका भारत ने सम्मान किया, इंडियन आर्मी वापस अपने क्षेत्र में आ जाती है और जो पुराना बॉर्डर रेडक्लिफ लाइन है इट वॉज मेंटेन्ड। अब इस पूरे युद्ध से आज की सरकारें क्या सीख ले सकती हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। यूपीएससी में आपसे सवाल पूछा जा सकता है, इंटरव्यूज में पूछा जा सकता है that what can you learn from 1971 war. देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्लानिंग भारत ने जो करी, जिसके लिए आज भी भारत के सैनिक जनरल टॉप मिलिट्री कमांडर्स की तारीफ करी जाती है, वो ये कि जब हमने अपनी आर्मी को बांग्लादेश में भेजा, बहुत सोच समझ के भेजा और तुरंत वापस बुला लिया। Indian army did not stay there for 1 year 2 year, नहीं, हम वहां पर एक टास्क, एक काम के लिए गए थे। जैसे ही बांग्लादेश सिक्योर हुआ, आज़ादी मिली, हम तुरंत वहां से बाहर आ गए। अगर आप रिसेंट एग्जाम्पल्स देखोगे, जो बड़े युद्ध हुए हैं अफगानिस्तान में, इराक में, 20-20 साल लड़ाई चली है, ये क्यों चली? यूएस की आर्मी चली तो गई अफगानिस्तान में, इराक में, लेकिन इन्हें पता नहीं था कि इन्हें बाहर कब आना है। There was no exit plan. Bharat ने भी ये गलती करी थी 1987 में श्रीलंका में जब हमने अपनी आर्मी भेजी थी, पीस कीपिंग फोर्सेस भेजे थे ऑपरेशन पवन के तहत, उस समय हमें भी पता नहीं था कि हमें क्या करके बाहर वापस एग्जिट करना है, तो वहां पर भारत को भी एक नुकसान झेलना पड़ा था। So that was also wrong. लेकिन यहां पर भारत की स्ट्रेटजी बिल्कुल परफेक्ट थी। So whenever you send troops into a foreign country you need to have an exit plan. तो 1971 वॉर में कुछ इंपॉर्टेंट जो निर्णय लिए गए थे वो ये कि सबसे पहले बांग्लादेश की मुक्ति बाहिनी के लीडर्स के साथ भारत ने पहले ही ये डिस्कशन कर लिया था नवंबर के महीने में कि अगर हम आर्मी भेजते हैं तो आप हमें एक तारीख बताओ कि इस दिन आपका देश आज़ाद हो जाएगा, उसके इतने दिन बाद हम अपनी सेना को वापस बुला लेंगे, आप अपने देश को सिक्योर करेंगे। क्योंकि याद रखो कि east pakistan की आर्मी थी वो पाकिस्तानी आर्मी थी, there was nothing called Bangladeshi army. तो बांग्लादेश को भी तो अपनी मिलिट्री सिक्योर करने के लिए कुछ समय, कुछ महीने का समय तो चाहिएगा, राइट। तो इनसे एक डेट मांगी गई थी और डेट आपस में तय करी गई थी 31 मार्च, और भारत ने उससे भी पहले 15 मार्च को ही विड्रॉल कर लिया, यानी कि उससे पहले ही हमने अपना काम पूरा करके 15 मार्च 1972 को भारत की आर्मी वापस भारत में आ चुकी थी। There was no Indian soldier on Bangladeshi soil on sixteen March. जनवरी उन्नीस में शेख मुजीबुर रहमान भारत आए थे, दिल्ली आए थे, उन्होंने प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी से ये सब डिस्कशन भी किया था और इस प्रकार से दोनों नेताओं ने मिलकर ये डिस्कशन किया कि आर्मी हमारी टाइमली वापस बुला ली जाए। So it is very important to withdraw troops as soon as it is possible. तो इससे क्या होता है कि लोग खुश रहते हैं। होता यह है कि जितना लंबा आर्मी रहती है तो कुछ ना कुछ तो देखो होता है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, उन्हें मैनेज करने के लिए आर्मी को कहीं ना कहीं बल का प्रयोग करना पड़ता है। तो धीरे धीरे जनता आपसे नाराज़ होने लगती है। तो जो आपको लिबरेटर्स के रूप में, आज़ाद करने वाली आर्मी के रूप में देखते हैं, अगर आप बहुत लंबे समय तक वहां रुक जाएं तो फिर वो आपको हम पर जुल्म करने वाली आर्मी के रूप में देखने लगेंगे। तो यूएस के साथ अफगानिस्तान में यही हुआ, उन्होंने वो अपना सारा गुडविल खो दिया। तो देखिए 2001 में जब यूएस आर्मी अफगानिस्तान आई थी तो लोग तालिबान से त्रस्त थे। तो जब तालिबान के शासन से अफगानिस्तान आज़ाद हुआ तो उसके बाद अफगानिस्तान के लोग खुश थे, लेकिन धीरे धीरे ये गुडविल उनका कम होता गया। यूएस चाहता तो 2011 में, 2009 में कभी भी एग्जिट कर सकता था। एक समय ऐसा आया था 2009 में जब अफ, अफगानिस्तान में अलकायदा और तालिबान बिल्कुल कमज़ोर हो चुके थे, उस समय भी वो एग्जिट कर सकता था, वहाँ की सरकार को सब कुछ सौंप देता। बिन लादेन को मारने के बाद 2011 में एग्जिट कर सकता था, लेकिन नहीं, यूएस ने ऐसा नहीं किया। वहाँ पर उसने उल्टा ड्रोन स्ट्राइक्स को बढ़ाना शुरू कर दिया। बराक ओबामा के समय में ड्रोन स्ट्राइक्स बढ़ गई और बुश के बाद ये ड्रोन स्ट्राइक्स का जो परसेंटेज है बहुत तेज़ी से ऊपर गया बुश एडमिनिस्ट्रेशन के बाद। फिर ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के बाद जब डोनाल्ड ट्रंप राष्ट्रपति बने यूएस के, उन्होंने और ज़्यादा ड्रोन स्ट्राइक्स को बढ़ा दिया। अब इन ड्रोन स्ट्राइक्स में प्रॉब्लम यह है कि आम नागरिक ज़्यादा मारे जाते हैं, तो गेहूं के साथ घुन भी पिसता है। ऐसे में जब दो आतंकवादी मारने होते थे तो उनके साथ 20 सिविलियंस या उनके परिवार वाले मारे जाते थे। इससे ग्राउंड लेवल पर लोग अमेरिका से नाराज़ होना शुरू हो जाते हैं और धीरे धीरे फिर से तालिबान का सपोर्ट बढ़ जाता है। और आप जानते ही हैं कि 2021 में क्या हुआ। अब आज के समय अगर आप देखें तो भारत और बांग्लादेश के रिश्ते काफ़ी अच्छे हैं। बांग्लादेश हमारे लिए शुरुआत से एक इंपॉर्टेंट पार्टनर रहा है, क्योंकि बांग्लादेश आबादी के अनुसार से आप देखो तो it is one of the largest country जो हमारे फेवर में है। देखो चाइना और पाकिस्तान हमेशा हमारे लिए थ्रेट रहेंगे, एटलीस्ट आने वाले 20, 30, 40 साल तक तो मुझे नहीं लगता कि इनका थ्रेट न्यूट्रलाइज होगा। हो सकता है कि दोस्ती हो जाए बहुत अच्छी चाइना वाइना के साथ तो पता नहीं, बट होगी नहीं as far as I can see. Bangladesh एक एक तो बड़ी आबादी का देश है, इट्स अ लार्ज कंट्री, हमारा इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पार्टनर है और बहुत तेज़ी से बढ़ती इकोनॉमी है यहाँ पर। It is fastest growing economy और अभी तो भारत से भी तेज़ वृद्धि दर आ गई है, तो यहाँ पर पोटेंशियल बहुत है। भारत की फर्म्स के लिए बांग्लादेश में इन्वेस्ट करने का अभी सुनहरा मौका है। कई इंडियन फर्म्स कर भी रही हैं, कई हॉस्पिटल चेन्स बांग्लादेश में खुल रही हैं जो भारत की हॉस्पिटल चेन्स हैं। So India Bangladesh have a very good trading partnership और धीरे धीरे बांग्लादेश और टॉप पर आता जाएगा। भारत ने बांग्लादेश की मदद करने के लिए कुछ साल पहले पाँच बिलियन डॉलर की एक क्रेडिट लाइन भी शुरू करी थी। कई समझौते हमने बांग्लादेश के साथ किए हैं और नॉर्थ ईस्ट इंडिया के साथ कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए भी बांग्लादेश की सरकार काफ़ी सहयोग करती है। भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों को जोड़ने के लिए बांग्लादेश का सहयोग बहुत ज़रूरी है। अगर बांग्लादेश के थ्रू ट्रेन और बस सर्विसेज होती हैं तो the travel time to states like Tripura, Mizoram will be cut down. In fact bus services शुरू भी हुई थी अगरतला कलकत्ता के बीच में, कोलकाता के बीच में। तो इस तरह से बांग्लादेश काफ़ी सपोर्ट कर रहा है हमें ट्रेड में, कनेक्टिविटी में। मैत्री सेतु चालू किया गया था बिटवीन Tripura and Bangladesh. तो ये सभी बताता है, बताते हैं कि भारत बांग्लादेश के रिश्ते काफ़ी अच्छे हैं। शेख मुजीबुर रहमान को मरणोपरांत गांधी पीस प्राइज से सम्मानित किया गया है 2021 में, और हमारे प्रधानमंत्री भी बांग्लादेश की यात्रा पर गए थे and as of right now राष्ट्रपति भी बांग्लादेश की यात्रा पर हैं और वो एक बहुत पुराने मंदिर को भी इनॉग्रेट करेंगे आज। प्रोबेबली आप जब ये lecture देख रहे होंगे तो ऑलरेडी इनॉग्रेट हो चुका होगा। तो रमना काली मंदिर ढाका में 600 साल पुराना मंदिर है जिसे पाकिस्तानी आर्मी ने तोड़ दिया था 1971 में, उसको रेनोवेट करके अभी फिर से बनाया गया है और अब उसका इनॉग्रेशन किया जा रहा है। रिसेंटली हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला ने एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया था कि बांग्लादेश भारत की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पिलर है, it is a central pillar of this policy और ये रिलेशनशिप हमारी एक्ट ईस्ट पॉलिसी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज इस lecture का अंत हम यहीं पर करते हैं। अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप इस टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। Unacademy मेगा Combat आ रहा है जिसमें आप ढेर सारे प्राइजेस को जीत सकते हैं। ये आ रहा है इस संडे को 19 दिसंबर 11 बजे। लिंक नीचे पहले कमेंट में मिल जाएगा। अनलॉक कोड यूज़ कीजिए महिपाल और इसमें हिस्सा ज़रूर लीजिए। क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, अच्छी रैंक लाएंगे तो आपको एक तो स्कॉलरशिप मिलेगी और एक एडेड बेनिफिट ये है कि आप इन गिफ्ट्स को जीत सकते हैं। आप सभी Unacademy के कोर्सेज को ईएमआई पर अवेल कर सकते हैं। ईएमआई कैसे अवेल करना है, डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक है गूगल फॉर्म का, उस पर क्लिक कीजिए, पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा। मेरा ongoing concepts of polity course है, इसको जरूर ज्वाइन कीजिए अगर आप एक प्लस सब्सक्राइबर हैं। नहीं है तो सब्सक्रिप्शन लेकर ज्वाइन कर सकते हैं। और इसमें हम डिटेल में इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटीज़ को डिस्कस कर रहे हैं अभी, और ये series prelims point of view से बहुत ज़रूरी है। UPSC CSE के नए बैचेस हर बुधवार को बनते हैं, इन बैचेस को आप ज्वाइन कर सकते हैं as soon as you take the subscription. हमारी फ्री टेस्ट सीरीज का भी फायदा उठाइए। इन तीनों टेस्ट सीरीज को अगर आपको ज्वाइन करना है, just use the code Mahipal to unlock them और यूपीएससी प्रीलिम्स में अपना स्कोर आप बढ़ा सकते हैं। आइकॉनिक सब्सक्राइबर्स के लिए एक लाइव मेंटरिंग प्लेटफॉर्म ऑनगोइंग है, चालू है, उसका फायदा जरूर उठाएं। Thank you very much for watching this. Have a great day.